आज का ये जो मंच है कई मायनों में खास है, और बार-बार ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहां पर आज नेता नहीं है बल्कि वो लोग हैं जिन्होंने ऐसा काम किया जिसके जरिए में समाज में, हमारे परिवेश में, आस पड़ोस में बहुत बड़ा परिवर्तन वो ला सके हैं। उसी कड़ी में मेरे साथ जो मंच पर अब मौजूद हैं मेहमान, उनसे मैं आपका परिचय करवा दूं। संदीप पटेल साहब हैं, आप फाउंडर हैं NEPRA के, और सही मायनों में जो एक बात कही जा रही थी, जो मेरी सहयोगी भी कह रही थी ना, वो कचरे से कंचन, कि जिस कचरे को सुनकर लोग सोचते हैं कि गंदगी होगी, पता नहीं क्या होगा, छूने से भी लोग कतराते हैं, उससे आपने एक तरीके से सोना उगलवाने का काम कर लिया। तो ये वेल्थ कैसे क्रिएट कर लेते हैं आप इससे, कचरे से?
See Akhilesh, thank you for the question. इस uh, प्रश्न के लिए शुक्रिया। Because ये कचरे से कंचन जो वर्ड है, राइट, उससे हो क्या गया है कि लोगों को सिर्फ सोना ही सोना दिखता है। सो, वो जो पूरा जर्नी है उसको अचीव करने के लिए वो बहुत दर्दनीय और टफ जर्नी है, uh, और वो अचीव करने के लिए बहुत एफर्ट लगता है। हम लोगों ने लास्ट 15 से 20 साल के अंदर पूरी जर्नी के अंदर बहुत बार गलतियां की हैं, बहुत बार मिस्टेक्स की हैं, जिससे सीख सीख के आज एटलीस्ट हमारे पास कंचन दिखेगा उसका पूरा कॉन्फिडेंस है, राइट। हम लोग उस लेवल पे तो आ गए हैं कि हम आज किसी भी जगह पे जाके ये बोल सकते हैं कि आपके कचरे का निवारण होगा। तो अपने को वो देखना है कि क्या चीज़ हमको फ़ायदा दे रही है जो पैसे के सिर्फ मूल्य से नहीं गिननी चाहिए। हम लोगों को वो भी देखना चाहिए कि क्या बेनिफिट हेल्थ के एंगल से आ रहे हैं, क्या बेनिफिट सोसाइटी के एंगल से आ रहे हैं। वो भी एक कंचन ही है जो इनविजिबल है।
तो आपके प्रयासों से एक तरफ तो आप सफाई भी कर रहे हैं, हमारे घर के आसपास, पड़ोस में, समाज में स्वच्छता की स्थिति जो नज़र आ रही है हर तरफ, दूसरा उसे आप पैसे भी बना लेते हैं। तो ये तो एक अद्भुत सोच है, अलग ही सोच है। ये आइडिया कहाँ से आया?
देखो, कोई भी प्रॉब्लम होता है अगर उसका लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन चाहिए आपको, जो जिसके अंदर you know कोई, तो उसको भी गुजराती हूँ मैं तो एंड ऑफ द डे धंधा तो आ ही जाता है। सो हमने बोला कि उसका धंधा बनाओ, और धंधा बनाओगे तो हर आदमी उसमें कमाना चाहिए।
हमारे घर से जो कूड़ा उठाने के लिए लोग आते हैं, लोग कहते हैं कूड़े वाला आ गया, ये नहीं सोचते कि उनकी वजह से उनके घर की जो गंदगी है वहां पहुंच रही, घर साफ हो रहा है उनका।
पर 2014 के बाद मैं खुश हूँ कि लोग मुझे विजनरी बोलते हैं। सिर्फ लोगों का देखने का तरीका बदल गया जब ये मुहिम चालू हुई Swachh Bharat की, और लोगों ने जो अप्रोच देख रहे थे कचरे वाले के एंगल से, उसके एंगल से एक अच्छा आइडिया जिससे कचरे से कंचन होगा, लोगों के एस्पिरेशन 2014 से दिखे।
तो संदीप भाई, आप ये मान रहे हैं ना कि Swachh Bharat अभियान जो चलाया गया, प्रधानमंत्री मोदी ने 10 साल पहले जो शुरू किया था, उसका एक बहुत बड़ा फायदा ये हुआ कि एक जो सोच थी लोगों की गंदगी को लेकर या सफाई को लेकर, वो चीज़ बदली है।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। और सबकी भाषा, एक डायरेक्शन में जानी चालू हुई, बिकॉज उसके पहले वेट वेस्ट और सूखा कचरा दोनों के प्रोसेसिंग वाले एक दूसरे को ऐसा बोलते थे कि तुम्हारी इंडस्ट्री अलग है, मेरी इंडस्ट्री अलग है। Swachh Bharat आने के बाद सब लोगों का एक कॉमन डायरेक्शन मिला और उससे सपोर्ट ये मिला है कि डिग्निटी बहुत चेंज हुई है। आज हमारे यहाँ पे लोग काम करने वाले हैं, उनकी जो डिग्निटी है या जो लोग वैल्यू चेन में काम करते हैं, हम लोग आज कचरा चुनने वालों से भी माल लेते हैं। आज हमारे यहाँ पे वो हमारे एक सप्लायर है, उनसे आप बात करने का तरीका, उनको रिस्पेक्ट देने का तरीका हमने पहले दिन से बहुत इंश्योर किया।
अच्छा, जो लोग बोरियों में भर भर के कचरे को, बोतलों को या फिर पेपर, न्यूज़पेपर कलेक्ट करके ले जाते हैं, उनको आप उस तरीके से ट्रीट करते हैं, वो सप्लायर हो गए आपके।
हाँ जी, वो, वो हमारे सप्लायर है, सप्लायर है।
हाँ,
तो उनके साथ जो बिजनेस करने के तरीके में तो उनको भी एक बहुत मजा आता है कि आज ऐसी एक कंपनी है जो रिस्पेक्टफुली उनसे डिस्कस करती है, उनकी क्वालिटी के बारे में चर्चा करती है और उनसे खरीदती है।
मुझे एक बात बताइए कि ये पूरा जो प्रोसेस है ये कैसे काम होता है, मतलब आप कैसे कलेक्ट करते हैं कूड़े को, फिर कैसे उसको प्रोसेस किया जाता है?
कचरे के अंदर है ना बहुत ज़्यादा स्टेक होल्डर्स हैं, कचरा फेंकने वाला या जनरेट करने वाला, फिर कचरा आपके अगर कूड़ा बाहर पड़ा हुआ है तो उसका बिन बाहर पड़ा हुआ है तो उसमें से निकाल के ले जाने वाला है वो जो रैक पिकर बोलते हैं या वेस्ट पिकर बोलते हैं। फिर आपका सफाई कामदार जो आपके बिल्डिंग में या आपके एरिया में जो काम कर रहा है वो उसमें से नहीं। उसके बाद जो गाड़ी में कूड़ा ले जाने वाला है वो एक कार्य कार्यकर्ता जो है काम करता है वो भी। एंड हमारी जैसी कंपनी में जो काम करने वाले लोग हैं और हम लोग हैं जो वेस्ट में काम करते हैं, पर हमारे सिवाय नगर निगम है जितने भी म्यूनसिपल को, बिकॉज उनकी भी इतनी जिम्मेदारी है कचरे के प्रति जितनी हमारी है।
तो किसी ने वो जो बोतल होती हैं शीशे की या फिर आप प्लास्टिक वाली वो उठा लेता है, वो कोई न्यूज़पेपर्स कलेक्ट कर लेता है, तो सारी चीज़ें आप लोग ले लेते हैं उनसे?
हम किसी भी चीज़ के लिए मना नहीं करते। हमारा मॉडल में बहुत सिंपल है।
हम्म।
हमारे देश में होता क्या है कि जो पेपर का काम करता है वो आदमी के लिए प्लास्टिक एक प्रॉब्लम है, जो प्लास्टिक का काम करता है उसके लिए पेपर प्रॉब्लम है, और वो रास्ते में फेंक देता है, जला देता है। उसके कारण जगह जगह पे अपने को कचरा दिखेगा अथवा उसको जलाया जाएगा। हम लोग मल्टी कमोडिटी में काम, हर कमोडिटी में काम करते हैं। इसका मतलब अगर कोई भी व्यक्ति हमको कुछ भी वेस्ट देता है, हम उसकी आइदर वैल्यू दे पाएंगे अथवा उसका निकाल कर पाएंगे। तो हम जिस जैसे एग्रीगेटर्स के साथ काम करते हैं उनको ये बोलते हैं कि अगर आप हमको पेपर बेच रहे हो, प्लास्टिक बेच रहे हो, ठीक है, पर जो आपके काम का नहीं है आप उसको ऐसे फेंकिए मत, जलाइए मत, वो भी हम ले जाएंगे।
जिस कचरे को लोग समझते हैं कि उसे टच मत करो, उसको क्रॉस कर जाओ, फान जाओ वहां से, उसमें धन कैसे ढूंढना है ये कोई आपसे सीखे।
तकलीफें तकलीफें का सॉल्यूशन सुन ढूंढते ढूंढते हमने धन ढूंढ लिया। सो हम हर प्रॉब्लम को सॉल्व करते करते उसमें से रेवेन्यू कैसे कमाना उसका रास्ता हमने निकालना शुरू किया ना।
हाँ, टेक्नोलॉजी का सहारा भी लेते हैं, तकनीक कैसे?
बहुत बहुत आई थिंक हमारी जर्नी के अंदर में शुरुआत में सिर्फ कन्वेयर बेल्ट सिंपल यूज़ करते थे। आज हमने Indore सिटी के अंदर 60 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, बहुत बड़ा प्लान डाला है।
कितने लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं अभी?
हमारे यहाँ पे बारह बारह सौ पचास लोग काम करते हैं कंपनी के अंदर, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। हम पांच सिटीज़ के अंदर हमारी एमआरएफ लगी हुई है और 135 अर्बन लोकल।
किन किन शहरों में और कैसे काम करते हैं थोड़ा बताइए।
हमारा अहमदाबाद, हाँ, हमने जर्नी चालू की अहमदाबाद में, जितनी भी गलतियाँ की अप टू 2017 तक ज़्यादा से ज़्यादा गलतियाँ अहमदाबाद में की।
हाँ, शुरुआत वहीं से की थी आपने?
अहमदाबाद में शुरुआत की बिकॉज़ लोन नहीं भरना था, घर वहाँ पे था, तो जब लोन का प्रेशर नहीं था तो वहीं पर रह के हमने शुरुआत की।
हाँ, हाँ।
फिर 2017 में Indore सिटी जब यू नो बहुत जोश के अंदर उन्होंने इम्प्लीमेंट किया सेग्रीगेशन एंड ऑल, मैं वहाँ जाके देखा कि उनका सेग्रीगेशन बिल्कुल अच्छा हो रहा था और सब है, तो हमने जाके वहाँ पे उनके साथ बिड किया, टेंडर हमें जीता और वहाँ पे हमने प्लांट डाला।
हम्म। हम्म।
Indore के बाद पूरे देश को हमने दिखाया कि एमआरएफ होता क्या है। फिर हमने पूना में चालू किया, बेंगलोर में किया, वापी में किया।
एक बात बताइए संदीप जी, एक बहुत बड़ी समस्या अपने देश में जो, अ, देखने को मिल रही है कि कचरों के पहाड़ खड़े हो रहे हैं कई जगहों पर। क्या ये जो आप तकनीक का इस्तेमाल कर रहे हैं या जिस तरीके से आप, अ, कचरों का, अ, कचरों को एक तरीके से पैसा कमाने का साधन आपने बना लिया, ये चीज़ें पहले से इस्तेमाल हो रही होती तो स्थिति नहीं आती?
कचरा जब जनरेट होता है उसके 40 घंटे के अंदर अगर उसको प्रोसेस कर दिया जाए तो उसमें से वैल्यू आप निकाल सकते हो।
हाँ।
जैसे ही वो पड़ा पड़ा सड़ने लगे अथवा कंटेमिनेट हो जाए, उसके बाद उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है और डाउन होने के बाद उसके उसको मैनेज करने में आप डबल खर्चा करते हो।
अगर इस तरीके से काम किया जाए हर शहर में, बड़े-बड़े महानगरों में, जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, तो इस चीज़ से हम बच सकते हैं ना, जो कचरे के पहाड़ खड़े हो जाते हैं, लोगों का जीना मुहाल हो जाता है, कई कई किलोमीटर तक जो लोग बसे रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम लोगों ने पाँच साल से zero waste to landfill company है, मतलब हम जहाँ पे भी ऑपरेट कर रहे हैं, आज अगर एक किलो भी कचरा मेरे प्लांट में आता है वो हंड्रेड परसेंट आइदर रिसाइकल हो रहा होगा या जो जो रिसाइकल नहीं हो रहा है उसको हम प्रोसेस करके सीमेंट प्लांट में जलाने के लिए कोयले की रिप्लेसमेंट के हिसाब से बेचते हैं इसको।
ये जो कचरा है जिसको आप प्रोसेस कर देते हैं, उससे क्या-क्या चीज़ें बन जाती हैं?
देखो पेपर है तो आप पेपर अलग-अलग हमारी जो नोटबुक्स हैं, न्यूज़पेपर हैं, उन सब में वापस यूज़ किया जाता है। इंडिया के अंदर 95% रिसाइकल्ड पेपर यूज़ होता है। प्लास्टिक है, अलग-अलग प्लास्टिक है, आप जितने भी प्लास्टिक देखोगे, आपकी गार्डन चेयर्स या कुर्सियाँ जितना भी होता है, उन सब के अंदर प्लास्टिक रीयूज होता है। प्रॉब्लम रिसाइकलिंग में नहीं है, प्रॉब्लम हमारे बिहेवियर में है, प्रॉब्लम हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर में है कि हमारे पास उतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि हम उसको सेग्रीगेट कर पाए।
अच्छा, ये प्रयोग क्या आप दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बहुत पहले से होता आ रहा है? हम लोग लेट हैं?
देखो आ, आज कई बार लेट होना अच्छा भी होता है, मैं उसको ऐसे देखूंगा बिकॉज यूरोप में और यूएस में 35, 40, 50 साल से ये इंडस्ट्री है कचरे की।
हम्म।
हमारे देश में रिसाइकलिंग इनफॉर्मल वे में बहुत होता था, बट आज बिकॉज ये मुहिम चालू हुई है तो मेन स्ट्रीम में आ रहा है।
हम्म। ये क्या आपने क्या बताया, इसको थोड़ा सा समझाइए।
सॉरी,
आप ये समझा, समझा कर बताइए थोड़ा सरल भाषा में दर्शकों को, जो आप कह रहे हैं कि हाँ, हाँ,
हाँ, तो 30-35 साल से ये यूरोप और उन जगह पे वहाँ पे उनकी ट्रकें, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जहाँ पे उनको कचरा डिस्पोजल ऑफ करना है, प्रोसेसिंग करना है, सेग्रीगेशन करना है, जो अलग-अलग छांटना है, उन सब का फैक्ट्रीज और वो सब डाला गया है।
ठीक है,
वो सब कंट्रीज 30-40 साल से कर रहे थे।
अच्छा,
वहाँ पे रिसाइकलिंग का परसेंटेज कंपेरेटिवली बहुत कम है, वेयर इंडिया के अंदर हमारे यहाँ पे रिसाइकलिंग का परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, बट वो मेन स्ट्रीम में नहीं था जो आज मेन स्ट्रीम में आ रहा है।
हम्म। अच्छा, ये चीज़ें जो रिसाइकल होकर आती हैं, क्या इसका हमारी हेल्थ को लेकर भी किसी तरह कोई नुकसान होता है? क्योंकि इस तरह के सवाल भी होंगे लोगों के जहन में।
देखो जो मैंने अब तक बताया कि सीमेंट में अगर आप भेजते हो तो सीमेंट में जलाने से कोई नुकसान नहीं होता है, तो वो एक बहुत सेफेस्ट तरीका है सीमेंट में कचरा जलाने का, और बिकॉज वो इंडस्ट्री प्रूवन है और वहाँ पे चल सकता है।
हम्म। अच्छा, ये जो बार-बार क-, बात कही जा रही है, आपने भी शब्द का इस्तेमाल किया था, कचरे से कंचन, क्या इतना आसान होता है? क्या मुनाफा फौरन आप कमाने लग गए थे?
ये एक ऐसा इंडस्ट्री है कि वो पेशेंट इंडस्ट्री है, जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स हम लोग,
कभी आपको लगा कि अब छोड़ देता हूं, ये कचरे से प्रेम ठीक नहीं?
प्रेम होता है ना वो अंधा होता है।
अच्छा।
<laughs> सो, मैं 20 साल से कर रहा हूँ। <laughs> सो, आज एटलीस्ट मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ कि इसमें, इस इंडस्ट्री में अब अंधे लोग नहीं आएंगे तो भी मैं उनको इंश्योर कर पाऊंगा कि मैं उनको सपोर्ट करवाऊंगा कि वो कमाएंगे।
हम्म।
uh, हमने वेल्थ क्रिएट किया है इन द सेंस कि आज हमें हमारा मॉडल मैच्योर हो गया है। आज हमें पता है कि कचरे से क्या करना है, और कचरे से कंचन आज नहीं तो 2 साल में तो लोगों को डेफिनेटली मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया संदीप पटेल जी, आप हमारे मंच पर आए और यकीनन हमारे दर्शकों को भी ये बात समझ में आ गई होगी कि ये एक नई चीज़ है, इस तरफ भी आप कमाने की सोच सकते हैं। कचरे को सिर्फ कचरे वाले नज़रिए से मत देखिए, वो कंचन भी है। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखते रहिए ABP News। अभियान बेमिसाल स्वच्छता के 10 साल, ABP News के इस खास कार्यक्रम में हमारे तमाम दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं अखिलेश आनंद हूं। कोशिश हमारी ये है कि हम आपको उन लोगों से मिलवा सकें जो पर्दे के पीछे रहकर पर्यावरण को साफ करने के लिए काम कर रहे हैं, लगातार काम कर रहे हैं। मैं आपको मिलवाना चाहूंगा, ये जो सफाई का संकल्प हमारा जो अगला सेशन है उसके मेहमानों से राजेश गोस्वामी जी मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। आप डेप्यूटी प्रोग्राम मैनेजर हैं वेस्ट वॉरियर सोसाइटी के, और तारा अधिकारी हमारे साथ हैं, पर्यावरण सखी से आप जुड़ी हुई हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत कि उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में खास तौर पर जो जहां पर पर्यटक बड़ी संख्या में पहुंचते हैं, जहां पर एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है साफ सफाई की, वहां आप लोग बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। वो काम कैसे करते हैं राजेश जी, पहले आपसे समझना चाहूंगा।
जी, थैंक यू सो मच। सबसे पहले ABP News और uh, माननीय प्रधानमंत्री uh, श्री मोदी जी को मैं थैंक यू कहना चाहता हूँ कि आज उनकी वजह से जो उन्होंने 10 साल पहले एक सल-, संकल्प लिया था, uh, तो उनकी वजह से आज हम यहाँ बैठे हैं। जितने भी लोग आज यहाँ पे गैदर हुए उनकी वजह से बैठे हैं। तो सबसे पहले मैं, अ, मेरा नाम राजेश है, मैं वेस्ट वॉरियर संस्था से हूँ और यहाँ पे मेरे साथ हैं तारा जी। तारा जी ए, पर्यावरण सखी हैं। पर्यावरण सखी मतलब, अ, एनवायरनमेंट फ्रेंड। तो वेस्ट वॉरियर एक संस्था है, एनजीओ है, जो 2012 में स्थापित हुई थी। ये एक ब्रिटिश महिला जोडी अंडरहिल, अ, नाम की एक ब्रिटिश लेडी थी, उन्होंने शुरू की थी। 200 लोगों का परिवार है, 200 वॉरियर हैं और हम लोग दो स्टेट्स में, उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश, दोनों स्टेट में हम लोग काम कर रहे हैं। और एटलीस्ट 10 लोकेशन, और 10 लोकेशन भी ऐसी लोकेशंस हैं जहां टूरिस्ट का फुटफॉल बहुत हैवी है, बहुत हैवी। हम बेसिकली इनेबलर्स हैं, गवर्नमेंट को कैपेसिटी बिल्ड करते हैं, उन्हें सपोर्ट करते हैं, सिस्टम सेटअप करते हैं और एक एंटर-, एंटरप्रेन्योरशिप मॉडल रन करते हैं। उस मॉडल को जैसे ही कम्युनिटी हैंड होल्ड, अ, मतलब कैपेसिटी उनकी बन जाती है तो हम अगले जगह शिफ्ट हो जाते हैं। So that's our model.
मैं तारा अधिकारी जी से भी अपने दर्शकों का परिचय करवा दूं। आप पर्यावरण सखी हैं और दरअसल ये खुद उन इलाकों में जहां पर आप काम करती हैं जाती हैं, खुद से आप कचरा लाती हैं वहां से और फिर उसके बाद वो प्रोसेस करने के लिए आगे जहां भेजा जाता है वो काम आप करती हैं। कितने लोगों को अपने साथ आपने जोड़ा है अभी तक?
नमस्कार, मेरा नाम तारा अधिकारी है। मैं रामनगर के कॉर्बेट से हूँ और एक पर्यावरण सखी हूँ। पर्यावरण सखी का नाम ही एक ऐसा नाम है जो हम सभी सखियाँ पर्यावरण के लिए काम करती हैं। अभी हम रामनगर के रामनगर क्षेत्र में तेईस पर्यावरण सखियाँ हैं जो वेस्ट मैनेजमेंट में काम करती हैं। हमने अपने गांव में हर घर में एक सूखे कूड़े का बैग दिया हुआ है। वीकली उसे कलेक्ट करते हैं। कलेक्ट करने के बाद हम उसे अपने स्टोर तक पहुंचाते हैं, जिसे हम वेस्ट बैंक कहते हैं। वेस्ट बैंक में हम उसे ले जाने के बाद उसका वजन करते हैं कि वीकली कितना वेस्ट मतलब गांव से जनरेट हो रहा है। उसके बाद हम उसे सेग्रीगेट करते हैं। खुद हम लोग उसे सेग्रीगेट करते हैं। बीस से बाईस भागों में हम उसे सेग्रीगेट करते हैं। सेग्रीगेट करने के बाद उसे हम जो लोकल में सेल हो जाता है उसे लोकल में सेल कर देते हैं। जो लोकल में सेल नहीं हो पाता है, जैसे मल्टी लेयर प्लास्टिक होता है, उसे हम रिसाइकलिंग के लिए आगे भेजते हैं।
पांच मिलियन टन से ज्यादा कचरा हिमालय रीजन में हर साल फेंका जाता है या फिर जला दिया जाता है, तो इसका समाधान कैसे निकल सकता है? और दूसरी बात, जो Swachh Bharat अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी ने जो की थी आज से दस साल पहले लगभग, उससे कितना फायदा मिलता है इस तरह की मुहिम को?
बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल है। सो, इस पे एक और मैं फैक्ट आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जो ये 5 मिलियन टन हमने कचरे की बात की, out of that only 40% जो है कलेक्ट होता है। सिर्फ 40% कलेक्ट होता है इंडियन हिमालयन रीजन में, क्योंकि वहाँ पे कल-, कचरे को कलेक्ट करना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट, इतना मुश्किल है क्योंकि वहाँ पे रास्ते नहीं है, रोड नहीं है, कभी भी वहाँ बारिश, फ्लैश, फ्लैश फ्लड्स, लैंडस्लाइड्स, ये सारी चीज़ें होते हैं और कचरा कलेक्ट करना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट, राइट। और, आ, जब हमने यहाँ पे शुरू किया था काम करना, सो फॉर अस ऑल्सो बहुत मुश्किल था क्योंकि लोगों को समझाना कि आप अपने घर पे बैग रखो। और रूरल एरिया में ऐसा होता है कि देवता और जात पात ये बहुत you know difficult होता है लोगों को समझाना इन, इन तरीक़ों से। बट, uh, हमारी, हमारा जो इसमें इनिशिएटिव था कि अगर गांव के ही लोग हो और वही समझाए अपने लोगों को तो वो बहुत ईजी हो जाता है पेनिट्रेट करना उन पंचायत्स में। सो, अभी जो पर्यावरण सखी हैं ये एक मुहिम है जैसे ही अभी आठ पंचायत में काम कर रहे हैं, उसी तरीके से हम लोग और भी पंचायत में काम कर रहे हैं। तो इस मॉडल के ज़रिए हमने उसमें भी फोकस किया है कि क्यों ना महिलाओं की कैपेसिटी बिल्ड की जाए, क्यों ना महिलाओं को आगे बढ़ाया जाए। सो, एक वो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन वाला जो पार्ट है वो भी हमने इसके अंदर इनकलकेट किया है।
अच्छा, हिमालय के जो ग्लेशियर पिघल रहे हैं या क्लाइमेट चेंज वाली दिक्कत आ रही है, भूस्खलन की घटनाएं भी हो रही हैं पहाड़ी इलाकों में, क्या इसका भी इन चीज़ों से कोई संबंध है जिस तरह से गंदगी का पहाड़ इन पहाड़ी इलाकों में खड़ा होता हुआ हम देख रहे हैं?
प्लास्टिक कभी ख़त्म नहीं होता है और प्लास्टिक कभी भी रिसाइकल नहीं होता है। सो प्लास्टिक हमेशा डाउन साइकिल होता है, it never recycles. Down cycle मतलब जैसे कि आज मेरे पास प्लास्टिक है तो वो कन्वर्ट करके दूसरे में होगा, तीसरे में होगा, चौथे में होगा, उसके बाद उसका कोई यूज़ नहीं है, उसके बाद उसका बन जाएगा माइक्रो प्लास्टिक। जब हम इसको जलाते हैं या फेंकते हैं या फिर कहीं भी दबाते हैं तो ये डाउन साइकिल होके छोटे-छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाता है और ये थ्रू रेन, थ्रू बारिश या फिर हवा के ये उन पहाड़ी क्षेत्रों में एकत्रित हो जा रहा है। तो जैसे कि हम अगर प्लास्टिक को जला रहे हैं तो उसमें से ब्लैक कार्बन निकलता है और आप सभी को पता है कि ब्लैक जो कलर है वो सनलाइट एब्जॉर्ब करता है। मेल्टिंग है वो और फास्टर होती है और हमारे ग्लेशियर पिघल रहे हैं और जो फ्लैश फ्लड आने के चक्कर है और जो आ, क्या बोलते हैं लैंडस्लाइड्स आने का जो रीज़न है वो ये माइक्रो प्लास्टिक और जो प्लास्टिक जो हम अभी तीन आर फॉलोज कर रहे हैं, reduce, recycle and reuse, right. एक हमें चौथा आर भी इंट्रोड्यूस करने की ज़रूरत है, रिफ्यूज़। सो मे बी एक हैबिट हम कल्टीवेट कर सकते हैं टू रिफ्यूज़ दिस प्लास्टिक ताकि ये वेस्ट जनरेट ही ना हो। मैं आपको एक फैक्ट बता दूं, हम लोग साल में 250 ग्राम्स ऑफ प्लास्टिक खाते हैं थ्रू आवर फूड, पानी और हवा के।
इस दिशा में सरकार क्या कर सकती है? आपको, आपकी सरकार से क्या उम्मीद है?
सो, सबसे पहले गवर्नमेंट को इसमें ऐसे लोगों को इंसेंटिवाइज करना चाहिए जो प्लास्टिक फ्री पैकेजिंग अलाउ कर रहे हैं, राइट। प्लास्टिक फ्री पैकेजिंग को अगर हम इंसेंटिवाइज करेंगे, उसमें सब्सिडी देंगे, ऐसी टेक टैक्स हम लाएंगे, ऐसी टेक्नोलॉजी लाएंगे जिसमें प्लास्टिक की पैकेजिंग हम यूज़ ही ना कर सके, जैसे जूट के बैग्स होते हैं, बैम्बू पेपर्स होते हैं, बनाना पील्स होते हैं। तो इस तरह की हमें टेक को आगे बढ़ाना चाहिए और इस तरह के लोगों को भी हमें प्रोत्साहित करना चाहिए और उन्हें भी हमें सम्मान करना चाहिए। So this is what I want.
ठीक है। अच्छा, अब सवाल मेरा तारा जी आपसे है, चूंकि आप लोग जिस तरीके से काम कर रही हैं, गांव-गांव में जाती हैं, लोगों को अपने साथ जोड़ती हैं आप कि ये काम हमें करना चाहिए, इससे साफ सफाई भी होगी, पर्यावरण का बचाव हम करेंगे। चैलेंजेस क्या आते हैं, मतलब कुछ चुनौतियां आती हैं या लोग आराम से जुड़ जाते हैं आपके साथ कि हम कर सकते हैं ये काम?
नहीं, शुरुआत में तो हमें बहुत चैलेंजेस आए थे। जब शुरुआत हमने की थी तो मतलब वेस्ट वॉरियर एनजीओ वाले मतलब हमारे गांव में आए थे, हमने उन्होंने हमें वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में बताया था। तो शुरुआत में 20-25 लेडीज़ इस काम को करने के लिए जुड़ी, लेकिन जब उन्हें पता चला कि हमने वेस्ट कलेक्ट करना है, उसके बाद खुद अपने हाथों से उसे सेग्रीगेट करना है, तो उसमें से लास्ट चार या पाँच ही लेडीज़ बची। सभी ने मना कर दिया क्योंकि हम अ, सभी लेडीज़ का कहना था कि हम ब्राह्मण फैमिली से हैं, सभी अच्छी घर से हैं, ग्रेजुएट हैं सभी, तो सभी लोगों का कहना था कि ऐसा काम हम नहीं करेंगे, मतलब ये तो नीची जाति के लोग करते हैं, हम ऐसा काम नहीं करेंगे। लेकिन हमने एक बार मतलब सोचा कि एक बार हमें देखना चाहिए, वेस्ट मैनेजमेंट को समझना चाहिए कि ये कैसा काम है। तो हम पांच लेडीज़ ने शुरुआत की थी इसकी। तो हम जब शुरुआत में हम जब कूड़ा वेस्ट लेने घर घर में जाते थे, लोग हमें कहते थे कि कूड़े वाले आ गए हैं। कई लोग तो हमारे मतलब सास से, घर में हस्बैंड लोगों से बोलते थे कि आपकी मतलब वाइफ पढ़ी लिखी हुई हैं, फिर भी आप कूड़े का काम कर रही हैं, ऐसा काम क्यों कर रही हैं। तो लेकिन आज ये हमें तीन साल हो गए इस काम को करते हुए, लेकिन आज सभी लोग हमें मतलब पर्यावरण सखी के नाम से जानते हैं। अभी सभी लोग हमारी तारीफ करते हैं, हमें पर्यावरण सखी के नाम से जानना जानते हैं और सभी लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं। जो लोग हमसे कहते थे कूड़े वाली, आज वो खुद हमसे जुड़ना चाहते हैं।
अच्छा, इसके पीछे की इकॉनमी क्या, अर्थ अर्थतंत्र क्या है, पैसे वगैरह कैसे मतलब इन लोगों को आप दे पाते हैं जिन जिन लोगों को अपने साथ जोड़ते हैं राजेश जी?
राइट, सो जो इनका मेन सोर्स ऑफ इनकम है थ्रू यूज़र फीस, वो थर्टी रुपीज़ पर हाउस होल्ड है, मतलब आप महीने का लगा लो तीस रुपये और एक दिन का एक रुपया। उसमें लोगों को सर्विस मिलती है, उनके घर से ड्राइवर्स उठता है और उनका गांव साफ रहता है। और दूसरा जो उनका सोर्स ऑफ इनकम है वो जो भी कूड़े जो बेच के जो भी अमाउंट आता है वो। तो आप देखो कि जो इनका जुनून है या फिर जो इनका आत्मविश्वास है या जो पर्यावरण के प्रति प्रेम है वो पैसों से नहीं जुड़ा है, बल्कि अपने देश, अपनी माटी और अपना स्वाभिमान से जुड़ा है।
पहाड़ी इलाकों में ये प्लास्टिक कितनी बड़ी चुनौती है, क्योंकि आप लोग तो जाते होंगे उसको कलेक्ट करने के लिए।
पर्यटक जितने भी आते हैं वहाँ इधर उधर फैलाते हैं, क्योंकि अब अगर उसका मैनेजमेंट नहीं होगा, वेस्ट मैनेजमेंट नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं हमारे खेतों में, नदी नालों में रहेगा या जाल जलेगा। तो ये
उसका जलाया जाना भी एक राजेश जी बहुत बड़ा वो है नुकसान पर्यावरण के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। पहाड़ी क्षेत्रों में क्या होता है, because most of the season या तो बारिश होती है या तो ठंड होती है, तो लोग क्या करते हैं, लोगों को आग जलाने के लिए कुछ साधन नहीं मिलता है। सो लोग क्या करते हैं, प्लास्टिक को जला देते हैं, पर उन्हें ये नहीं पता कि उस प्लास्टिक को वो आज जला रहे हैं तो उनके बच्चों या फिर उनको अस्थमा और ये सारी प्रॉब्लम से आगे जूझना पड़ेगा। वो प्लास्टिक का करण कण उन्हीं की सब्जी रोटी उन्हीं के चूल्हे के आसपास घूम रहा है, उन्हीं के सा, सांस में जा रहा है।
तो कि बहुत सारी शुभकामनाएं हैं कि भविष्य में और बेहतर काम आप करते रहिए, क्योंकि आपके जैसे लोग जो हैं पर्यावरण को बचाने की मुहिम में जो लोग लगे हुए हैं, उन्हीं की वजह से हम सभी लोग साफ हवा में सांस ले पाते हैं, या फिर जो पहाड़ी इलाकों की हम लोग बात कर रहे हैं वहां पर थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं हम स्वच्छता की दिशा में बढ़ रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, जरा जोरदार तालियां इन लोगों के लिए हो जाएं।
Thank you, thank you.
Thank you sir, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस मंच पर आने के लिए। फौरन लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ। ABP News पर कुछ ऐसे ही मेहमानों से आगे भी हम आपको मिलवाने वाले हैं। देखते रहिए ABP News.